स्वागत है आपका NewsParViews में। आइए बात करते हैं खास मैनेजमेंट के साथ। Cummins India, हम सब जानते हैं इस कंपनी के बारे में। उन्नीस सौ बासठ में पूना में इन्होंने कारोबार अपना इस्टेब्लिश किया था। देश की दिग्गज पावर सोल्यूशन प्रोवाइडर है कंपनी। बिजली उत्पादन, आफ्टर मार्केट और एक्सपोर्ट्स का इनका बड़ा कामकाज है और बड़ी distribution facility, manufacturing facility India में भी है, जहां से भारत की नीड्स और एक्सपोर्ट्स भी किए जाते हैं। अश्वथ राम साहब कंपनी के MD हमारे साथ शो पर जुड़ रहे हैं। पर्ड्यू यूनिवर्सिटी से सर ने इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग में बीई किया है, साथ ही इंडियाना यूनिवर्सिटी से एमबीए किया है। उन्नीस सौ इक्यानवे से ही इन्होंने कमिंस में ज्वाइन किया था, तब यूएसए में इन्होंने कमिंस ज्वाइन किया था और अगस्त दो हज़ार उन्नीस से Cummins India के सर MD हैं। तो इकतीस बत्तीस साल का लंबा अनुभव कमिंस के साथ सर का है। सर बहुत बहुत शुक्रिया आज हमारे साथ जुड़ने के लिए। हिस्टोरिक डे है मार्केट्स के लिए, हिस्टोरिक डे है पावर सेक्टर के लिए, जहां पर हम देख रहे हैं लगातार एक्शन बना हुआ है और आपकी कंपनी तो क्लोजली एसोसिएटेड भी है सर पावर सेक्टर के साथ। तो आपके नजरिए से समझना चाहूंगा, आपके पर्सपेक्टिव से कि किस तरह का इस समय आपको पावर सेक्टर का व्यू दिख रहा है, आपके क्लाइंट्स की तरफ से क्या कमेंट्री आ रही है, कैसी डिमांड आ रही है, जरा इस पर आइडिया दें थोड़ा सर।
सो कमिंस का भविष्य इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ जुड़ा हुआ है और हमने पिछले कई सालों से मार्केट को मार्गदर्शन दिया है कि हम कंपनी को 2x of GDP grow करना चाहते हैं। तो जैसे ये गवर्नमेंट और आगे आने वाले गवर्नमेंट ज्यादा स्पेंडिंग करेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर पे, तो इंफ्रास्ट्रक्चर पे मल्टीपल सेक्टर्स में Cummins प्रोडक्ट सप्लाई करता है, पावर जेन में, रोड कंस्ट्रक्शन में, डिफेंस, पोर्ट्स, रेल, तो ये सब एरियाज में जैसे इन्वेस्टमेंट बढ़ता जाएगा कमिंस को अपॉर्चुनिटीज बढ़ती जाएंगी और कमिंस का परफॉर्मेंस भी अच्छा रहेगा। तो फ्यूचर बहुत पॉजिटिव लग रहा है।
ओके, तो फ्यूचर पॉजिटिव रहेगा और टू एक्स ग्रोथ दिखाएगी कंपनी इकोनॉमी के लिहाज से। आ, कोई इंटरनल टारगेट्स रखे हैं सर आगे की ग्रोथ को लेकर, किस तरह का एग्जीक्यूशन ट्रेंड भी देख रहे हैं, थोड़ा उस पर भी कलर दें, या दो हज़ार चौबीस का अगर कोई आउटलुक आपने बनाया हो इंटरनली?
तो ग्लोबल मार्केट्स में सर्टेनली थोड़ा स्लो डाउन दिख रहा है। मार्केट जैसे कि Latin America, Africa, Middle East, South Asia और चाइना में और यूरोप में थोड़ा स्लो डाउन है, लेकिन नॉर्थ अमेरिका में इतना स्लो डाउन नहीं दिख रहा है और इंडिया तो बहुत ही अच्छा परफॉर्म करेगा। तो थोड़ा मिक्स मैसेज रहेगा, डोमेस्टिक में ग्रोथ बहुत ही अच्छा और स्ट्रांग रहेगा, ग्लोबल में थोड़ा म्यूटेड रहेगा, लेकिन हम लोग जो म्यूटेड मार्केट सिनेरियो में भी हम मार्केट को आउट परफॉर्म करने की कोशिश करेंगे नए प्रोडक्ट्स और बेटर कॉस्ट एफिशिएंसी कंपनी में लाके।
अंडरस्टूड सर। सर, जो आपका जेनसेट बिजनेस है, जरा इस पर uh, थोड़ा आउटलुक दें, uh, किस तरह से इस समय डिमांड चल रही है, क्योंकि पावर डिमांड तो खैर हमने देखा ही है रिकॉर्ड लेवल्स पर है, बट आपकी तरफ से जेनसेट बिजनेस की क्या परफॉर्मेंस है और पोल्यूशन नॉर्म्स की वजह से भी थोड़ा बीच में डिसरप्शन आया था, अब वहां से कैसे आगे जा रहे हैं? कुछ नए कंप्लायंट प्रोडक्ट्स भी आपने शायद लॉन्च किए हैं।
तो स्टार्टिंग स्टेटमेंट में ये कहूंगा कि genset demand all time high पे है डोमेस्टिक मार्केट के लिए, तो वो सिचुएशन बहुत ही अच्छा है। हमने जुलाई में CPCB four plus products launch किए थे। वो प्रोडक्ट्स वर्ल्ड में सबसे एडवांस प्रोडक्ट्स है पावर जनरेशन एमिशंस में, यानी सबसे साफ प्रोडक्ट्स है पोल्यूटेंट्स और कार्बन न्यूट्रलिटी के नजरिया से। तो ये प्रोडक्ट्स लॉन्च हुए हैं, लेकिन गवर्नमेंट ने अगले साल अप्रैल तक टाइम दिया है बाकी इंडस्ट्री को रेडी होने के लिए, ये प्रोडक्ट्स लॉन्च करने के लिए। हम ऑलरेडी ये प्रोडक्ट्स बेच रहे हैं, उनका डिमांड बहुत ही अच्छा है, बेहतर है कंपेयर टू हम जहां हम सोच रहे थे कि कितना डिमांड आएगा ये नए प्रोडक्ट्स में जो ज्यादा महंगे हैं, लेकिन प्रोडक्ट्स मार्केट ने बहुत अच्छी तरह से ये प्रोडक्ट्स को एक्नॉलेज किया है, बेटर टेक्नोलॉजी को एक्नॉलेज किया है और डिमांड बहुत ही स्ट्रांग है ये नए प्रोडक्ट्स के लिए, और हमारे जो ट्रेडिशनल सीपीसीबी टू प्रोडक्ट्स थे उनके लिए भी डिमांड बहुत ही स्ट्रांग है, क्योंकि पावर का सिचुएशन अच्छा नहीं है देश में।
हम्म, अंडरस्टूड सर। आपने आई थिंक एक रिसेंटली एक टाई अप भी किया था रिपॉज एनर्जी के साथ और कुछ फ्यूल मैनेजमेंट सिस्टम के लिए डीजल एप्लीकेशन के लिए कुछ प्रोडक्ट्स भी वहां से आ रहे हैं, जरा इसके बारे में थोड़ा डिटेल्स में बताएं सर।
ये आ, हमारे डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस ने ये अग्रीमेंट साइन किया है। इससे क्या होता है कि जो लोग मल्टीपल जेनसेट्स या मल्टीपल व्हीकल्स को सर्विस करते हैं, उनको फ्यूल मैनेजमेंट के लिए अक्सर प्रॉब्लम होता है कि कैसे मीटर करें, कैसे फ्यूल इकोनॉमी मेजर करें, कैसे पिलफरेज को रोकें, कैसे you know total cost को मैनेज करें। तो ये कंपनी ऐसे सॉल्यूशंस प्रोवाइड करती हैं और हमारे कस्टमर्स को एडवांटेजेस है, इसलिए हमने ये कंपनी के साथ पार्टनर करके ये सॉल्यूशंस मार्केट में लॉन्च किए हैं, सो that हमारे कस्टमर्स को बेटर टीसीओ और better cost management solutions fuel management के लिए अवेलेबल हो सकें।
सर, एक व्यू मार्जिन्स पर भी दें, क्योंकि पिछले क्वार्टर में आपके मार्जिन्स में अच्छा एक्सपेंशन हुआ था और जो हम बाकी मैनेजमेंट से भी समझ रहे हैं कि कॉस्ट प्रेशर्स कम हो गए हैं, मार्जिन प्रेशर्स भी अब ईज ऑफ हो गए हैं, तो आगे आउटलुक क्या है मार्जिन्स को लेकर?
आ, हमारी आ, कोशिश यही है और हमने जैसे हमने स्टेट किया है कि हम ग्रोथ 2x of GDP करेंगे, हमने ये भी आ, आ, ये भी हमारा एस्पिरेशन है कि हम प्रॉफिट को हर साल 100 बेसिस पॉइंट से ग्रो करेंगे। तो हमारा ऑलवेज फोकस रहा है प्रॉफिटेबल ग्रोथ, यानी सिर्फ प्राइस कट करके मार्केट शेयर लेना ये हमारी स्ट्रेटेजी नहीं है। हमारी स्ट्रेटेजी है कि हम कस्टमर्स को बहुत ही बेस्ट क्वालिटी का product, best innovative products, best most dependable products हम लॉन्च करें और उसके लिए कस्टमर्स हमको राइट प्राइस दें और हम हमारा प्रॉफिटेबिलिटी का जो हमारे शेयर होल्डर्स चाहते हैं, जो हमारे सारे स्टेक होल्डर्स चाहते हैं, हम मेंटेन करें एक अच्छा प्रॉफिटेबल स्ट्रक्चर। ये कोशिश है हमारे कंपनी की।
चलिए बढ़िया है सर, और आशा करते हैं कि आपकी परफॉर्मेंस ऐसी ही रहे और जो आप कह रहे हैं टू एक्स ग्रोथ दिखाएंगे इकोनॉमी के कंपैरिजन में, वो भी उस मिशन में आप सक्सेसफुल रहें। बहुत बहुत शुक्रिया सर आज Zee Business को अपना समय देने के लिए।
धन्यवाद।
ये थे।